कर लिया।
पानी मैंने ढाला जो दिखा।
हाँ।
हैं?
हाँ।
हेलो दोस्तों, जय श्री राम। देशवासियों के लिए
हमारे राम आ गए हैं। राम भारत की चेतना है, राम भारत का चिंतन है। हमारे राम आ गए हैं।
कि मंदिर वही बना है जहाँ बनाने का संकल्प लिया था।
राम भारत की प्रतिष्ठा है, राम भारत का प्रताप है। हमारे प्रभु राम आ गए हैं। राम प्रभा है, राम प्रभाव है, राम नेति भी है, राम नीति भी है।
जय श्री राम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज का दिन बहुत ही सौभाग्यशाली दिन है कि 500 वर्षों बाद कितने लोगों ने आज के दिन के लिए बलिदान दिया है, तब जाके आज हम सबको भाग्य में ये ये शुभ दिन देखने को मिला है। सो दोस्तों, अभी मॉर्निंग का टाइम है और मॉर्निंग का हमारा खाना बन चुका है और मॉर्निंग में हमने बनाया है गाजर का हलवा, सब्जी, पूड़ी और बच्चे का मैंने लंच भी पैक कर दिया क्योंकि दिल्ली में सभी स्कूलों में छुट्टी नहीं है। छोटे बच्चे का स्कूल में छुट्टी है और बड़े बच्चे का स्कूल में छुट्टी नहीं है। तो मेरा एक बेटा जो है स्कूल चला गया, उसको मैंने लंच पैक करके मैंने दे दिया है और हमारे छोटे वाले लड़के को छुट्टी है तो हमारे साथ घर पे है। उसके बाद ये जो नज़ारा, जो मंजर आप देख रहे हैं ना, सच में जिस टाइम हम देख रहे थे ना, मतलब आँखों में आंसू एकदम भर गया था, एकदम आँखें नम हो गई थी कि हमारे ही देश में हमारे ही प्रभु राम को टेंट में रखा जा रहा है और जिसका हक नहीं है राम प्रभु के ज़मीन पे कोई और हक जमा रहा है। बाबरी मस्जिद बना हुआ है। सबसे दुख की और क्या बात हो सकती है कि प्रभु राम के घर में कोई और है और हमारे प्रभु घर के बाहर है। सबसे बड़ी दुख की बात यही है। और आज के दिन के लिए कितने लोगों ने बलिदान दिया है, कितने लोगों ने अपने खून पसीना बहाया है, कितने लोगों ने त्याग किया है, कितने लोगों ने अपना जान गंवाया है श्री प्रभु राम के लिए, राम जी के हक दिलाने के लिए। 500 बरस के कड़ी तपस्या और बलिदान देने के बाद आज ये हम सब के नसीब में ये शुभ दिन देखने को मिला है। इससे सौभाग्यशाली दिन और क्या हो सकती है। 22 जनवरी 2024 राम मंदिर, राम भगवान के प्राण प्रतिष्ठा, अयोध्या नगरी में जो प्रभु श्री राम की जन्मभूमि है, उसी जन्मभूमि पे किसी और देश का राजा आके हक जमा रहा है। हमारे प्रभु श्री राम को बाहर खड़ा करके टेंट में रखा जा रहा है। इससे दुख की बात और क्या हो सकती थी।
ये नरेंद्र मोदी जी का कोई राजनीति से, राम मंदिर का कोई राजनीति से कोई लेना देना नहीं है, कोई लेना देना नहीं है। हम हिंदू और सनातन धर्म के लिए सबसे विजय की बात है, बहुत ही गौरव की बात है। मतलब सबसे बड़ी जीत जो है ना मतलब आज हुई है। जिस तरीके से मतलब कितना अच्छा महसूस हो रहा है ना कि मतलब हृदय भर गया, आँखें नम हो गई, मतलब ये सारी चीज़ें देख के कि इस दिन के लिए कितने लोगों ने अपना जान गंवाया है, कितने लोगों ने अपना खून का बलिदान दिया है, कितने लोगों ने अपने परिवार से दूर चला गया खाली सिर्फ आज के लिए। हम वो सौभाग्यशाली पीढ़ी हैं जो हमें आज के ये शुभ अवसर देखने को मिला है। सच में जब मैं बोल रही हूँ ना तो मेरा आँखें एकदम नम हो रही है। कल जो मैं देख रही थी ना, सच में मतलब कितना गर्व और गौरवान्वित महसूस हो रहा है। कल जो प्रभु श्री राम जी का प्राण प्रतिष्ठा हो रहा था, जिस समय श्री नरेंद्र मोदी जी बोल रहे थे कि हमारे प्रभु राम आ गए, हमारे प्रभु श्री राम आ गए। पहले तो बोलते थे कि हमारे प्रभु श्री राम आएँगे, मगर यहाँ पे जब कल बोल रहे थे कि हमारे प्रभु श्री राम आ गए और योगी आदित्यनाथ जी बोल रहे थे कि जहाँ पे हमने संकल्प लिया था कि इसी यहीं पे हमारा राम भूमि बनेगा, हमारे राम जी का मंदिर बनेगा, वहीं पे आखिर में हमने बनाया। मतलब कल जो है ना कितने लोगों के आँखों में आँसू आ गए थे, मतलब कितने लोग इस स्पेशल दिन को ना, मतलब जिस तरीके से जब हमारा भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारा भारत आज़ाद हुआ था, तो जो लोग इस आज़ादी के जश्न में जो शामिल हुए थे ना, मतलब जिस तरीके से वो महसूस कर रहे थे कि हमारा भारत अंग्रेज़ों के चंगुल से मुक्त हो गया है, मतलब जितना खुशी जिस टाइम महसूस कर रहे थे ना लोग भारत आज़ादी में, वैसा ही महसूस मतलब कल के दिन हो रहा था कि जैसे लग रहा है कि कितना बड़ा हमारे देश को आज़ादी मिल गया है, जिसे लग रहा है कि हमारे देश में दूसरा आज़ादी है। एक तो हमारा जो पहला आज़ादी था, हमारे भारत को आज़ाद अंग्रेज़ों के चंगुल से आज़ाद करवाना, फिर दूसरा आज़ादी हमारे प्रभु श्री राम के हक का ज़मीन वापस लेना अंग्रेज़ों के चंगुल से। मतलब हमारे प्रभु राम जी के ही घर में किसी मुस्लिम समुदाय का बाबरी मस्जिद बना हुआ है और हमारे श्री राम प्रभु को घर से निकाल के टेंट में रखा गया था, उससे दुख की बात और क्या हो सकती है।
ये कोई राजनीति और राजनेता से कुछ भी इसको लेना देना नहीं है। ये हम सब के हिंदू और सनातन धर्म के मतलब बहुत बड़ी विजय की बात है, बहुत बड़ी। मतलब जिस तरीके से अगर जितना हम सब सहन किए हैं, दूसरा लोग जो है सहन नहीं कर पाता। मतलब केस तो लड़ना दूर की बात हो गई, रातों रात घर को तोड़ के, मंदिर को तोड़ के अपनी मस्जिद बना देता। अगर दूसरे शहर में होता तो, दूसरे देश में होता तो। मगर हम सब जो हैं अपने प्रभु श्री राम के लिए मतलब 500 वर्षों तक लड़े हैं, 500 वर्षों तक इस दिन प्रभु श्री राम को अपना हक दिलाने के लिए कितने लोगों ने अपना खून का बलिदान दिया है, अपना जीवन का बलिदान दिया है, कितने अपने परिवार से दूर चले गए हैं, कितने कितने माताएँ विधवा हो चुकी है सिर्फ इस दिन को महसूस करने के लिए। हम वो पीढ़ी हैं जो आज के शुभ दिन अपने आँखों से देखने के लिए मिला है, मतलब शुभ अवसर मिला है। और यहाँ पे हमारा पूजा पाठ हो गया है और हमारे श्री नरेंद्र मोदी जी, मतलब वो कोई राजनीति से कोई लेना देना नहीं है। और जो बैल बुद्धि बोलते हैं कि मंदिर के जगह पे हॉस्पिटल और स्कूल बनाना चाहिए था, कॉलेज बनाना चाहिए था, जिस हॉस्पिटल यहाँ पे बनता तो इसमें मुसलमान और हिंदू दोनों का इलाज करते। वो बैल बुद्धियों को कौन समझाए कि ये जो राम मंदिर बना है वो सरकार के पैसे से नहीं बना। जब सरकार का पैसा ही नहीं लगा है तो सरकार क्यों हॉस्पिटल और कॉलेज बनवाएगा? ये राम भक्तों को दिया हुआ पैसे से बना है, राम भक्तों के पैसे से बना है, कोई सरकार का पैसा नहीं लगा है। तो यहाँ पे मैं पूरे घर में धूप दीप दिखा देती हूँ। फाइनली हमारा मॉर्निंग का पूजा तो हो गया है, इस तरीके से मैंने पूजा किया है। सो दोस्तों, उन बैल बुद्धियों को मैं पूछना चाहती हूँ, उन बैल बुद्धियों से कि जिनके दिमाग में भूसा भरा हुआ है कि सरकार को मंदिर के जगह पे हॉस्पिटल कॉलेज बनवाना चाहिए था, उन बैल बुद्धियों के दिमाग से दिमाग सच में नहीं है। उस टाइम जब बाबरी मस्जिद बना था, मुसलमानों ने बाबरी मस्जिद बनाया था, हमारे Ayodhya mandir को हटा के हमारे प्रभु श्री राम जी के घर को उजाड़ के हमारे प्रभु श्री राम जी के घर से बाहर निकाल के टेंट में हमारे प्रभु श्री राम 500 वर्षों तक रहे हैं। तो क्या उस 500 वर्षों में उन बैल बुद्धियों के दिमाग में, आँखों में नहीं दिख रहा था कि क्या बाबरी मस्जिद के जगह पे स्कूल कॉलेज नहीं होना चाहिए था? तो वो बैल बुद्धियों को कौन समझाए? सो दोस्तों, मैं आज के स्पेशल दिन को मैं बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहती हूँ, बस इंजॉय करना चाहती हूँ, यादगार बनाना चाहती हूँ। पूजा पाठ करने के बाद फिर मैं नीचे आ जाती हूँ, उसके बाद प्रभु श्री राम जी का प्रसाद वितरण हो रहा था जगह जगह पे। तो वहाँ पे हम प्रभु श्री राम जी का प्रसाद खाएँ, हलवा, पूड़ी, खीर सब खाने के बाद फिर मैं अपने छोटे बेटे के साथ मैं आई थी क्योंकि मेरा बड़े बेटे का स्कूल है और जैसे कि मैंने बोला है कि दिल्ली में सभी स्कूलों में छुट्टी नहीं है, छोटे बच्चे का स्कूल में छुट्टी है, बड़े बच्चे का स्कूल में छुट्टी नहीं दिया गया था। तो मेरा बड़ा बेटा जो है स्कूल गया है और यहाँ पे हम अपने छोटे बेटे के साथ मैं आ गई हूँ। उसके बाद श्री राम प्रभु जी के जगह जगह पे सेल्फी स्टैंड बना गया, बनाया गया है कि जहाँ तहाँ लोग जो हैं प्रभु श्री राम के साथ फ़ोटो खिंचवाएँ। तो मैं फ़ोटो वोटो खिंचवाई हूँ। उसके बाद मैं नज़ारा दिखा रही हूँ कि देखिए गली गली में पूरा भगवा रंग छाया हुआ है, पूरा गली मोहल्ला जो है भगवे रंग में डूबा हुआ। ये सौभाग्यशाली दिन जो है हर कोई यादगार बनाना चाहता है। हर जगह भगवान जी का प्रसाद वितरण हो रहा है और आज के दिन को मैं बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहती हूँ। बस वो बैल बुद्धियों को इतना मैं बोलना चाहती हूँ कि अभी भी जाग जाओ, जो बेहोशी के हालत में हो। मैं लालू यादव का बेटा तेजस्वी यादव जी का मैंने देखा, वो बैल बुद्धि इनके दिमाग तो बिल्कुल है ही नहीं, जिसे लग रहा है कि भैंस के चारे के तरह दिमाग में ना भूसा भरा हुआ है, गोबर भरा हुआ है। वो बोल रहे हैं कि सरकार को पैसे बर्बाद करने की क्या ज़रूरत थी, सरकार को मंदिर बनवाने की क्या ज़रूरत थी, सरकार तो अपना राजनीतिक खेल खेल रही है। तो ऐसे नेता को मैं बोलना चाहती हूँ। और जब हमारा चंद्रयान थ्री लॉन्च हुआ था, उस टाइम लालू यादव का बेटा, छोटे बेटे बोल रहे थे कि सब चंद्रमा जी के कृपा है, साइंस कितना आगे निकल चुका है और अनपढ़ गंवारों जैसी बातें कर रहे हैं। और सच में मतलब जैसे लग रहा है ना कि जैसे दिमाग में ना गोबर भरा हुआ है, हम गोबर के तरह बातें कर रहे हैं। जब बाबरी मस्जिद जिस जगह पे बना हुआ था उस टाइम ये सब का मुँह में क्या चला गया था, गोबर चला गया था मुँह में कि दिमाग में सच में भूसा भरा हुआ था। मुसलमानों के साथ वो सब कभी भी बोले हैं कि मस्जिद मत बनवाओ, मस्जिद मत बनवाओ, मस्जिद की जगह पे हॉस्पिटल बनवा दो, मस्जिद के जगह पे कॉलेज बनवा दो। वो सबको उस टाइम क्या आँखें फूट गई थी, दिमाग में भूसा घुसा हुआ था। तो चलिए इन बैल बुद्धियों के बारे में मैं ज़्यादा बातें नहीं करना चाहती हूँ। आज का दिन मैं बिल्कुल मुँह ख़राब नहीं करना चाहती हूँ। और लालू यादव मतलब बहुत सारे लोग, कल मैं खेसारी यादव का भी मैं वीडियो देख रही थी जिसमें खेसारी यादव बोल रहे थे कि सरकार को कॉलेज और हॉस्पिटल बनाना चाहिए। वो तो पढ़े लिखे होने के बाद भी दिमाग में गोबर की तरह बातें करना, मतलब कुछ लोग के दिमागों में ना अभी भी गोबर भरा हुआ, भूसा भरा हुआ है।
और सरकार पैसा बिल्कुल भी खर्चा नहीं किया है। ये सब राम भक्तों को दिया हुआ पैसे से राम मंदिर बना है। सो दोस्तों, अभी शाम का टाइम हो गया है। ठंड के मौसम में शाम बहुत जल्दी हो जाती है। अभी शाम को पौने छः हो रहा है, मतलब साढ़े पाँच पौने छः हो रहा है। तो यहाँ पे मैं शाम का दिया जलाने की तैयारी में कर रही हूँ। तो सभी दिए में मैंने बत्ती लगा दिया है और सब में मैंने तेल भी डाल दिया है। और देख सकते हो बस हमारा दिया जल गए हैं। अब मैं पूरे घर को जगमगा दूंगी। फिर से दोबारा से मैं दीपावली मना रही हूँ। और 500 वर्षों बाद हमारे प्रभु श्री राम घर पे आए हैं, तो आज स्पेशल मोमेंट को कैसे मिस कर सकते। पूरे गली मोहल्ला जो है चिकमिका गया है। पूरे गली मोहल्ला में फिर से दीपावली मनाया जा रहा है, पटाखे छोड़े जा रहे हैं, आतिशबाजी की जा रही है। मगर आपको तो मैं गली मोहल्ले की मैं वीडियो नहीं कर सकती हूँ, क्योंकि अभी मैं नीचे नहीं जा रही हूँ। ठंड का मौसम है, बच्चे के साथ अभी बहुत ज़्यादा ही ठंड पड़ रही है दिल्ली में। तो मैं अब अपने घर की चीज़ें दिखाऊंगी। और यहाँ पे देख सकते हो बस मैंने मेरा दिया जल गया है। अब मैं पूरे घर को चलिए जला, मतलब पूरे घर में दीपावली के तरह दिए को सजा देती हूँ। और आज का दिन सच में बहुत ही स्पेशल है। जब मैं नरेंद्र मोदी जी का लाइव कास्ट में प्राण प्रतिष्ठा सुन रही थी ना, मतलब जब उस टाइम देख रही थी ना, मेरे आंखें नम हो रही थी। अभी मैं आपसे बातें कर रही हूँ ना, तो मेरे आँखों में ना आंसू है, मतलब आंखें एकदम नम है आपसे बात करते हुए कि आज के स्पेशल मोमेंट को कितने लोगों ने देखने से मिस कर दिया, कितने लोगों ने बलिदान दिया। सात सात पीढ़ी ने आज के स्पेशल मोमेंट के लिए, आज के शुभ दिन के लिए बलिदान दिया है। 500 वर्षों बाद हमारे प्रभु श्री राम आ रहे हैं। तो जितना हो सके मैं अपने जानते पूरा एकदम कोशिश करी हूँ कि दीप जला के दिवाली में मनाऊंगी, मेरे जन्मों के सारे पाप मिट जाएंगे, राम आएंगे, राम आएंगे, आएंगे, राम आएंगे, मेरे जन्मों के सारे पाप मिट जाएंगे, राम आएंगे, मेरी झोपड़ी के भाग आज खुल जाएंगे, राम आएंगे। सो फ्रेंड्स, फाइनली हमने पूरे घर में दिया जला दिए हैं। अब मैं चलती हूँ नीचे और आप सब कमेंट में जय श्री राम ज़रूर बोलिएगा। और मॉर्निंग और गुड मॉर्निंग और गुड नाइट की जगह पे राम राम का इस्तेमाल करिएगा कि राम राम मम्मी, राम राम पापा, राम राम भाई साहब, मतलब राम राम ही बोलिएगा। सो दोस्तों, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।
हम्म।